समझना है कि मोटर की जो winding है जिसमें रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है, इसके अंदर जैसे winding कर दी, winding करने के बाद फिर सप्लाई थ्री फेज जैसे ही देते हैं तो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है, तो ये स्टेटर के अंदर और रोटर में शॉर्ट सर्किट चालक होते हैं। क्लियर होगी बात? रोटर में शॉर्ट सर्किट चालक होते हैं, वो तो देख ही लिया रोटर, फिर भी अगर डाउट है तो देख लो, अभी उठा के लाओ यहाँ रख दो। और ये स्टेटर जो स्थिर भाग है, मोटर का जो ये वाला जो रोटर वाला जो हिस्सा है, रोटर के अंदर क्या कर रखा है, इसके अंदर रोडे डाल दी है, ठीक है ना। तो इसमें ये दिख रहा है ना, ये ये तो लेमिनेटेड कोर है और इसके अंदर जो है वो कंडक्टर लगाया, एल्यूमिनियम कंडक्टर लगा दिया, ठीक है, ऐसे, और दोनों साइडें इसकी शॉर्ट कर दी हैं, तो ये हो गए शॉर्ट सर्किट चालक, इसका नाम हो गया शॉर्ट सर्किट चालक, चालक हो गए। अब ये जैसे आपका स्टेटर है, स्टेटर के अंदर जैसे आपने winding कर दी है, winding करके जैसे ही आप थ्री फेज सप्लाई देते हैं तो इसके अंदर रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है। अब जैसे मान लो ये इसका रोटर इस प्रकार से रखा गया है, ये रोटर आपका ऐसे रहता है ये, ठीक है। ये स्टेटर और रोटर, रोटर में किसी प्रकार का कोई कनेक्शन नहीं है, कनेक्शन नहीं है ना। जैसा डीसी, डीसी के अंदर जो पड़ा था उसमें आर्मेचर था, winding थी, आर्मेचर था, उसमें सप्लाई देते थे, तो करंट कैरिंग कंडक्टर होते थे और बाहर पोल होते थे, तो इसमें पोल नज़र नहीं आ रहे। तो पहला मन में ये डाउट है कि इसमें पोल क्या है, भाई पोल तो नज़र नहीं आ रहे, पोल कैसे बनते हैं ये भी अपन देखते हैं क्या है। और दूसरा ये जो रोटर के अंदर घूमने की जो शक्ति आती है उसका एक सिद्धांत आपको बताया कि रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड में शॉर्ट सर्किट चालक रखे हैं तो टॉर्क उत्पन्न होता है। अब ये क्रिया कैसे होती है, ये जो रिएक्शन जो होती है वो किस प्रकार से होती है। जैसे आपने सप्लाई इसमें दी है, थ्री फेज सप्लाई जैसे देते हैं तो इसमें घूमता हुआ चुंबकीय क्षेत्र बनता है, ठीक है। अपन इसका मॉडल बना करके एक बार और स्टडी करेंगे और समझा देंगे अच्छी तरह से रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड किस प्रकार से उत्पन्न होता है। तो ये रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न किया और चालक ऐसे ही रखे हुए हैं, तो इसमें इंडक्शन के कारण जहां चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन होता है और पास में कोई ऐसा चालक रखा जाए तो उसमें भी वोल्टेज पैदा हो जाते हैं, तो इसमें इंडक्शन के कारण होता है, सप्लाई नहीं जा रही है, इंडक्शन हो रहा है, इसलिए इसका नाम Induction motor रखा है। इंडक्शन क्यों रखा है? अब जैसे इंडक्शन क्यों रखा है कि इसके रोटर मतलब घूमने वाले भाग में सप्लाई नहीं है, स्टेटर में सप्लाई दी, इसमें बदलने वाला घूमने वाला चुंबकीय क्षेत्र बनता है, जिसके कारण इनके चालकों में वोल्टेज पैदा हो जाते हैं। इंडक्शन के कारण रोटर के चालकों में इंडक्शन के कारण वोल्टेज पैदा हो जाते हैं। अब इसलिए इसका नाम तो इंडक्शन रखा, पहला तो ये हो गया।
और ये रोटरों का जो डिजाइनिंग है वो एक पिंजरे नुमा, इसलिए squirrel cage, squirrel cage induction motor.
Squirrel cage
Squirrel cage क्यों रखा है? क्योंकि ये इसमें जो रोटर के जो चालक है वो पिंजरे नुमा है, केज नुमा, तो ये केज मतलब पिंजरा हो गया। तो ये आपका हो गया Squirrel cage इंडक्शन। इसके सिद्धांत के कारण बाहर स्टेटर में सप्लाई दी है, रोटर में इंडक्शन के कारण, इसमें कौन सा इंडक्शन लगा? Mutual induction. बाहर जो आपने सप्लाई दे रखी है इसमें रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है और रोटर के जो चालकों में आपका वोल्टेज उत्पन्न हो जाता है। और इसके अब जो वोल्टेज इसमें पैदा हो गए, मन में एक जैसे शंका आ गई कि इसमें जो वोल्टेज पैदा हो गए वो जाते कहाँ हैं, हैं? कहाँ जाते हैं? अपन काम में ले नहीं सकते ना इसको, तो इसको तो काम में थोड़ी ले रहे हैं अपन, तो घूमने की शक्ति इससे पैदा कर रहे हैं। तो इसमें जो वोल्टेज पैदा होंगे वो इसी के अंदर ही अंदर चलते रहते हैं, रोटर के अंदर ही, इस रोटर के अंदर ही अंदर चलते रहते हैं।
चलते रहते
और इसके कारण से इसमें जो फ्लक्स पैदा होगी, इसकी जो फ्लक्स पैदा होगी वो उस कारण का विरोध करती है जिससे वो पैदा होती है, वो एडी करंट कहते हैं इसको। इसमें जो करंट चलती है उसको एडी करंट कहते हैं। इस एडी करंट से जो फ्लक्स बनेगी रोटर की वो इससे टकराएगी तो फिर नतीजा होगा आपका रोटर घूमने लगेगा। तो ये तो हो गया इसका सिद्धांत हो गया, मोटर घूमने का सिद्धांत। ये भाग आपने देख ही लिए है ना। तो मेन है इसकी winding, winding सही ढंग से होनी चाहिए, है ना। तो अब ये रोटर समझ में आ गया, इंडक्शन रोटर के कारण इसमें सप्लाई नहीं जाती है, इंडक्शन से इसमें वोल्टेज पैदा होती है, इसलिए इसका नाम इंडक्शन। और ये पिंजरे नुमा आकृति तो Squirrel cage, तो ये मोटर का जो पूरा नाम हो गया Squirrel cage Induction motor, ठीक है, Squirrel cage Induction motor. अपने पास में ये, ये भी Squirrel cage है, ये भी Squirrel cage है। इसमें एक स्लिप रिंग होती है, तो स्लिप रिंग का एक दूसरा और होता है, तो उसमें थोड़ा चेंजिंग आएगा, वो आपको और बता देंगे, ठीक है। अब मेन winding आ गई इसकी खास, तो जो आपके पास में दो अलग-अलग डिजाइनिंग है। डिजाइनिंग, अब ये कंपनी जो बनाने वाली जो कंपनी है, जैसे ये मान लो किर्लोस्कर कंपनी है या ये दूसरी कंपनी है, जो भी कंपनी machine बनाती है वो अपने हिसाब से उसकी डिजाइनिंग करती है। डिजाइनिंग में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, जैसे आपका ये कोर का जो एरिया है ये है ना, ये कोर का जो एरिया, ये लेमिनेटेड कोर कितनी रहेगी, अब इसमें कितना फ्लक्स बन सकता है, उसके आधार पर ये स्लॉटों की संख्या रख दी। अब इसमें स्लॉटों की संख्या भी इस मोटर में इस मोटर में अलग-अलग है, दोनों मोटर में अलग-अलग है। इसका मतलब अपने को ये इसमें 24 स्लॉट है, इसमें 36 स्लॉट है, तो मोटर 36 स्लॉट की भी आ सकती है और 24 स्लॉट की भी आ सकती है। तो ये स्लॉट का एक तो फिक्स नहीं होता, 24, 36, 48 ऐसे आ सकते हैं। तो स्लॉटों की संख्या सबसे पहले जो winding अगर आप शुरू करते हो, winding आपको समझना है, winding की डिजाइन आपको बनानी है, तो ये एसी की winding जो है, एसी एसी की जो winding है इसमें जो मोटरें अपने पास में होती है या तो 24 स्लॉट की होगी, 24 स्लॉट, ठीक है, या 36 स्लॉट की हो सकती है। तो आपको एक बार 24 की भी बना देनी है डिजाइन और 36 की भी डिजाइन बना देनी है, ठीक है ना। तो 36 की डिजाइन कैसे बनेगी, 24 की डिजाइन कैसे बनेगी, ये आपको समझना है। और इसके अलावा इस मोटर का उपयोग अलग-अलग जगह भी होता है, और जहां आपको स्पीड की आवश्यकता है, ज़्यादा हाई स्पीड की भी चाहिए, कम स्पीड की चाहिए, तो वो स्पीड डिपेंड करती है इसकी winding पर। अब यहाँ इसकी winding पर इसकी स्पीड डिपेंड करती है। दो पोल की मोटर है, जैसे दो पोल की मोटर है, दो पोल, यहाँ पोल आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं, पोल समझना है तो इसकी winding को समझना पड़ेगा। Winding समझेंगे अच्छी तरह तो आपको पोल समझ में आ जाएंगे। अब वो पोल तो कैसे, अभी डीसी में तो पोल अलग से थे तो दिख जाते थे, अब ये दो पोल ना चार पोल, मैं ये भी बता रहा हूँ कि ये चार पोल की है, नहीं दो पोल की है। अब आपको कुछ दिखाई दे रहा है कि ये दो पोल की चार पोल की कैसे है, ये दो पोल की है नहीं ये चार पोल की है। अभी ये जो winding की जो डिजाइन है उस आधार पर बता रहा हूँ मैं, winding के डिजाइन के आधार पर अपने को इसमें उल्टा चलना पड़ता है। उल्टा किस प्रकार से कि इसका पिच देख करके और पोल निर्धारित करना पड़ता है। अगर आपको बाहर इस, इस नेम प्लेट के ऊपर अगर आरपीएम लिखा हो तो आरपीएम से आपको आइडिया लग जाता है। अगर इसके प्लेट अगर बाहर लिखी है, बाहर नेम प्लेट है, उस पर स्पीड लिखी रहती है, और स्पीड के आधार पर आप पोल दिमाग में सेट कर लो, उस आधार पर winding होगी। तो तीनों चीज़ों का एक बार कॉम्बिनेशन बनाना है। तो दो पोल की अगर मोटर है या चार पोल की मोटर है या छः पोल की मोटर है, तो इनमें क्या-क्या परिवर्तन होता है। डिजाइनिंग मतलब मोटर की जो डिजाइनिंग है वो आकार, उस मोटर का जो हॉर्स पावर के आधार पर उसका आकार बनाया गया, ठीक है, एचपी के आधार पर इसका आकार हो गया। ये ज़्यादा हॉर्स पावर की तो बड़ी बना दी, कम हॉर्स पावर की तो छोटी बना दी। अब वो स्पीड तो काम के ऊपर है कि मोटर को लगाना कहाँ है, चक्की पे लगाना है या पंप पे लगाना है या लेथ machine पे लगाना है या किसी और काम के लिए लगाना है, तो उसके आधार पर। तो दो पोल की जो मोटर होगी उसकी जो स्टैंडर्ड सिंक्रोनस स्पीड, जो भी आपको रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड का मॉडल बना के बताएंगे सिंक्रोनस स्पीड, तो ये तो होती है 3000 आरपीएम होते हैं, लेकिन इसका जो रोटर जो घूमता है वो 2800 से 2880 आरपीएम ऐसे लिखा रहेगा, 2880 आरपीएम। अगर इस प्लेट के ऊपर 2880 आरपीएम ऐसे लिखा हुआ है तो समझ लेना कि ये दो पोल की है, तो उसकी winding भी दो पोल के हिसाब से होगी।
स्पीड के आधार पर। अगर चार पोल की मोटर है तो स्टैंडर्ड आरपीएम होते हैं 1500, ये सिंक्रोनस स्पीड, लेकिन अपना जो रोटर घूमता है 1400 और 1440 के आसपास, तो ये 1440 आरपीएम ऐसे लिखा हुआ है तो समझ लेना कि वो चार पोल की मोटर है, तो उसकी winding भी चार पोल के हिसाब से डिजाइनिंग की जाएगी और उसका पिच वगैरह चार पोल के आधार पर ही होगा, ठीक है। और छः पोल का है तो एक हज़ार आरपीएम होते हैं, ठीक है, और उसका जो रोटर घूमेगा वो 960 आरपीएम पे घूमेगा, मतलब थोड़ा सा कम घूमता है। ये सिंक्रोनस स्पीड है उससे थोड़ा कम घूमता है, ये सिंक्रोनस स्पीड है उससे थोड़ा कम घूमता है, ये भी सिंक्रोनस स्पीड से थोड़ा कम घूमता है। ये सारी चीज़ें जो है ना आपकी, ये स्पीड देख करके आपको winding करनी है, ठीक है। अब winding जब आपको मालूम पड़ गया कि ये इस हिसाब से winding करते हैं तो winding को देख करके स्पीड मालूम पड़ जाएगी। अभी अपने पास में winding है, ऊपर प्लेट मान लो घूम गई, प्लेट नहीं है, ठीक है। अभी हमारे सामने ये खाली इसकी winding दिख रही है, उस winding को देख करके ना आपको इसकी स्पीड का पता लगाना है। अभी अपने पास में ये हो गया। अगर प्लेट होती तो दिमाग में ये आइडिया लग जाता कि अपने ये winding इस टाइप की होगी, ये अपने आप फिगर आ जाएगा।
तो लिखा हुआ
अभी winding देख करके ना आरपीएम का पता लगाना है, ठीक है। अब जो winding में एक मुख्य रूप से जो एक तीन फार्मूले हैं, winding में सबसे इंपॉर्टेंट होता है पिच। पिच पिच है, ये इंपॉर्टेंट है। ये पोल दिखाता है स्लॉट बटा पोल, स्लॉट बटा पोल, ये स्लॉट बटा पोल है, इससे आप पिच निकालते हैं winding करते समय। ये सबसे पहला काम ये है, कॉइल हमको किस टाइप की बनानी है। बाकी तो ठीक है, लकड़ी का फर्मा बनाया, वायर लिया और टर्न लगा दिए और कॉइल बन गई, लेकिन डालनी कैसे है? अगर मान लो ये पूरी winding एकदम खाली कर दें, है ना, हमारी जो winding है बिल्कुल खाली हो जाए, तो आप क्या करेंगे, कैसे निर्णय लेंगे, भाई करना क्या है? अगर बिल्कुल खाली कर दें, अभी फ़िलहाल अपने पास winding यहाँ सामने दिख रही है, अगर ये winding निकाल ले और खाली खोखा दे दें आपको, तो फिर आपको क्या करना है, तो इस मोटर का उपयोग कहाँ करना है, कितने पोल की बनानी है, इस आधार पर। अगर मान लो ये स्लॉट अपन इस मोटर को देखते हैं, इसमें 24 स्लॉट हैं, है ना, तो स्लॉटों की संख्या 24 हो गई और पोल अपने दो हैं, तो ये कॉइल होगी एक से बारह, इसका पिच होगा। अब जैसे इसका पिच दिख रहा है एक से बारह, एक कॉइल यहाँ है, बड़ी वाली कॉइल देख लो, बाकी winding की डिजाइन अलग अलग है, कंसेंट्रिक winding भी होती है, सिंगल लेयर होती है, डबल लेयर होती है। ये सिंगल लेयर winding है, ये डबल लेयर winding है। अभी ये लेयर में भी अंतर आएगा, कॉइलों की संख्या उस पर डिपेंड करेगी। तो डिजाइनें बहुत सारी अलग अलग हैं, तो अभी जो आपके सामने ये दिख रहा है, ये जो मोटर है आपकी सिंगल लेयर है और इसका पिच देखें तो ये बड़ी कॉइल है, यहाँ स्लॉट एक, यहाँ पर एक निशान लगा दो और एक कॉइल की जो साइड है, एक साइड से दूसरी साइड के बीच में कितने स्लॉटों का अंतर है ये आपको देखना है। तो इस साइड से लेकर के ना लास्ट वाली साइड के बीच में टोटल इसमें बारह स्लॉट हैं, एक से बारह में ये कॉइल डाल रखी है, ठीक है। अगर इस प्लेट के ऊपर लिखा होता दो पोल तो आपके दिमाग में ये सेट हो जाना चाहिए कि इस मोटर की जो winding में जो कॉइल बनेगी वो एक से बारह की बनेगी। क्लियर है ना? और कॉइल देख करके ना प्लेट नहीं है तो अंदाज लग गया, पिच देख लिया हमने, एक से बारह का है, एक से बारह का है, इसका मतलब ये दो पोल की है। ये जी क्लियर हो गई, मतलब इसको अपन चालू कर देंगे, चलाएँगे तो ये अट्ठाईस सौ आरपीएम पे घूमेगी, ठीक है। तो ये स्लॉट बटा पोल, ये इसका फार्मूला है, ये हर मोटर के लिए कॉमन है, चाहे वो छोटी हो चाहे बड़ी हो। अब बात आती है कि इसका टर्न और वायर साइज निकालना है ना, टर्न और वायर साइज वैसे ये इसकी डिजाइन पे डिपेंड करता है, अपन तो रिवाइंडिंग करते हैं, इसके टर्न वगैरह गिन लिए, एक डाटा बुक है, डाटा बुक के अंदर अपने को नोट करना है इसमें टर्न कितने थे, वायर गेज कितना था और किस कंपनी का है, ये चीज़ आपने देख लिया तो वो उस हिसाब से फिर वो winding डेट भी डाल दी है, तो इस तारीख को हमने ये winding करी है तो इसकी लाइफ कितनी रहेगी ये मालूम पड़ जाएगा। ऐसे काम करते जाएँगे करते जाएँगे आपका अनुभव हो जाएगा, दो साल चार साल छः साल तो आठ दस साल में इतने परफेक्ट हो जाएँगे मोटर को देख करके और winding करना शुरू कर देंगे। टर्न गिने नहीं गिने, वही आपको दो तीन बार अगर मान लो वो मोटर बार बार अगर आती है तो फिर वो आइडिया लग ही जाएगा और उसको ये भी मालूम पड़ जाएगा कि मोटर बार बार जलती है तो क्यों जलती है, इसका मतलब हो सकता है कुछ ना कुछ अपनी कमजोरी रही है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो डाटा बुक अपनी अब पर्सन बना लेना कि जो मोटर आप winding करते हो उसके डाटाज जो हैं वो लिख के रखना है, तो इससे आपको ये चित्र क्लियर हो जाएगा। अब ये बात करें अपन इसके टर्न, टर्न और वायर गेज जो डिपेंड करता है हॉर्स पावर पे, टर्न वो एचपी पे डिपेंड करता है। जैसे जैसे ज़्यादा हॉर्स पावर की मोटर होगी उसमें टर्न की संख्या कम होगी और वायर मोटा होगा, क्योंकि आपको करंट ज़्यादा लेनी है। भाई ज़्यादा हॉर्स पावर की मोटर है तो स्वाभाविक है कि वो करंट ज़्यादा लेगी। जब करंट ज़्यादा लेती है इसका मतलब अपन जानते हैं कि मोटा तार है उसमें रेजिस्टेंस कम होता है, करंट ज़्यादा जाती है तो तार मोटा हो जाता है। और जैसे जैसे कम हॉर्स पावर की मोटर होगी तो तार पतला होगा, ठीक है। पतला और मोटा तार ये हॉर्स पावर पे डिपेंड करता है। टर्न कितने लेने हैं वो, अब इसमें जो स्लॉट बना है स्लॉट का जो एरिया कितना है, स्लॉट जैसे ही मान लो ये winding आप काट दो उसके बाद इसका क्षेत्रफल नापते हैं, इसका एरिया, उस क्रॉस सेक्शन एरिया में कितने टर्न आ सकते हैं। आपके पास में machine भी तो होनी चाहिए, ठीक है आपने टर्न की डिजाइन तो कर ली, हमारे ये पचास टर्न या सौ टर्न इसमें लगने चाहिए, लेकिन सौ टर्न इसमें स्लॉट में ही नहीं आएँगे। फिर अब इस मोटर को हो सकता है अपनों ने पूरी winding अपनों ने काट दी, अपन चाहते हैं कि इसकी डिजाइन चेंज कर दे और अपन इसको पाँच हॉर्स पावर की मोटर को दस हॉर्स पावर की बना देवें, सपोज मान लो ऐसी डिजाइन अपन करना चाहते हैं कि हम उसको दो दस हॉर्स पावर की बनाते हैं, दस हॉर्स पावर की बन नहीं सकती, क्योंकि उसके लिए तो आपको बॉडी थोड़ी बड़ी चाहिए, स्लॉट थोड़ा गहरा चाहिए आपको। और वो एक winding में जैसे आपका एक टेबल दे रखी थी। अब ये जो आपके टेबल है, winding वायर अपना होता है वो सुपर इनेमल्ड कॉपर वायर, ठीक है, सुपर इनेमल्ड कॉपर वायर से आप winding करते हैं। अब इस winding में ये डायमीटर दे के रखा है और वायर का गेज दे के रखा है, कौन कौन से गेज का वायर है, उसका डायमीटर कितना होता है एमएम में और इंच में। अगर आपके पास में दोनों चीज़ें हैं, ये ब्रिटिश सिस्टम मैट्रिक सिस्टम में, मैट्रिक सिस्टम में एमएम में होगा, ब्रिटिश में इंचेज में होगा। तो ये तो डायमीटर हो गया आपका, इतना डायमीटर होता है। माना कि आपने 19 गेज का वायर लिया, ठीक है, एक 19 गेज का आपने वायर लिया है, उसका जो डायमीटर होता है 1.01 mm, तो उससे तो कोई मतलब नहीं है, लेकिन उसका जो एरिया है, एरिया स्क्वायर एमएम में देखना है कि 0.811 एरिया बैठता है। मतलब एक तार जो है ना, ये आपका गोल जो तार है आपका, ये ये एरिया जो है, क्षेत्रफल हो गया इसका, ये तार का जो एरिया है, एक तार का एरिया ऐसे ऐसे माना कि ये यहाँ से ऐसे आपका जो स्लॉट है, आपका कॉइल का ये स्लॉट है, है ना, इस स्लॉट में कितने टर्न आ सकते हैं ये निकाल सकते हो आप, है ना, कितने टर्न आएंगे ये आपको कैलकुलेट करना। ये तो बहुत लंबी थ्योरी होगी, हालांकि अगर आप करना चाहते हैं तो इसमें कितने टर्न आ सकते हैं ये आपको, ये एरिया एक टर्न का है ना, एक तार का जो ये आपका, माना कि आपने 19 गेज का तार लिया, 19 गेज का तार लिया है आपने, उसका एरिया आ गया इतना, ठीक है, और इसका जो एरिया है टर्न पर स्क्वायर सेंटीमीटर, एक स्क्वायर सेंटीमीटर में 105 टर्न, सॉरी 87 टर्न आ सकते हैं, है ना। आपके जो है ना स्लॉट, अब मोटर के अंदर कितना एरिया है, कितने स्लॉट, इसमें जो स्लॉट का जो क्षेत्रफल है उसमें पेपर भी आएगा, उसकी मोटाई निकाल लो, पेपर डालने के बाद आपके पास में जितनी जगह बचती है उस हिसाब से इतने टर्न आ सकते हैं मैक्सिमम। अब इतने टर्न के हिसाब से करंट कितनी जा सकती है, इतनी मैक्सिमम जा सकती है। इसके करंट के आधार पर वोल्टेज आपके 440 है, तो फिर आप गुणा करके और इतने वोल्टेज आ रहे हैं, इतने करंट है तो इतने हॉर्स पावर होंगे, तो हॉर्स पावर ऐसे कैलकुलेट होंगे। तो ये तो थ्योरी बहुत लंबी है और डिजाइनिंग है। अब वो तो जो कंपनी वालों ने बना दिया, अब आप ये तो कर नहीं सकते कि इसे स्लॉट का एरिया बढ़ा दो या अपने को डिजाइनिंग करना है, तो फिर वो चीज़ अलग हो जाती है। तो इतना लंबा अपन नहीं जाते, अपन केवल इसकी रिवाइंडिंग के बारे में जा रहे हैं अपन। तो फिर वापस घूम फिर के वही बात आ गई, अपने पुराना जो डाटा कॉप डाटा बुक है आप कॉपी के अंदर नोट करके रखें, इसमें कितने टर्न आ सकते हैं, ये प्रैक्टिस करने पर अपने आप आ जाएगा आपको।
ठीक है, टर्न का जो डाउट है वो क्लियर हो गया। टर्न किस पे डिपेंड करता है? हॉर्स पावर पे। वायर गेज और टर्न वो हॉर्स पावर पे। डिजाइने में बहुत सारी डिजाइनें हैं, क्योंकि अपने को अभी और आगे बहुत कुछ पढ़ना है। अब ये तो टर्न और वायर गेज का जो दिमाग में फिगर है वो इस टाइप से, इस कारण से होता है, इसलिए अपन इसकी अभी गणना नहीं कर रहे हैं, अपन केवल कर रहे हैं इसकी डिजाइनिंग के लिए। ठीक है, अब अपने पास में माना कि ये एक ये मोटर अभी ले ली आपने, 24 स्लॉट की है, 24 स्लॉट की मोटर है। ठीक है, 24 स्लॉट की मोटर की जो winding है दो प्रकार से होती है। एक तो सिंगल लेयर, सिंगल लेयर मतलब एकल परत, और एक होती है डबल लेयर। सिंगल लेयर और डबल लेयर, ये दो विधियों से आप winding कर सकते हैं। या तो सिंगल लेयर कर लो या डबल लेयर कर लो, आपको जो सुविधा हो वो आप कर सकते हो। इसके लिए कोई बड़ा इशू नहीं है। मोटर की इस एफिशिएंसी, मोटर की जो हॉर्स पावर है उस पर कोई अंतर नहीं आएगा। लेकिन winding में थोड़ा जब बनाते समय डिजाइन में थोड़ा पैटर्न में अंतर आ जाता है, जैसे आपने कपड़े वगैरह पहनते हो तो थोड़ा सा डिजाइन और पैटर्न चेंज करते हो ना, बस इस प्रकार से जैसे कपड़ों की जैसे डिजाइन चेंज करते हैं वैसे ही अपन winding की भी डिजाइन चेंज कर सकते हो आप। लेकिन इसमें ये सिंगल लेयर डबल लेयर, आपको कौन सा करना है, सिंगल लेयर करना है कि डबल लेयर करना है, उस आधार पर क्या सिलेक्शन करना पड़ेगा, क्या क्या परिवर्तन आएगा, ये देखना है। 24 स्लॉट अगर है और उसको अगर आप सिंगल लेयर करना चाहते हैं, सिंगल लेयर करना चाहते हैं तो आपको 12 कॉइल बनानी पड़ेगी। ठीक है, और डबल लेयर करोगे तो 24 कोयलें बनानी पड़ेगी। डबल लेयर करते ही तो 24 कोयलें होगी।
चौबीस।
अब कोयलों की संख्या भी कोयले ज़्यादा करनी पड़ेगी, डबल लेयर हो जाएगा, कोयले कम कर दो सिंगल लेयर हो जाएगा। नंबर एक। दूसरा टर्न जो है, टर्न है वो 24 कोयल करते ही तो आपके जो टोटल टर्न होंगे उसके आधे हो जाएंगे, और इसमें पूरे टर्न लेने हैं आपके। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं अपन उदाहरण देते हैं कि इसके अंदर माना है कि 50 टर्न हो, सपोज करो इस मोटर में 50 टर्न है, ये गिन लिया काट के, ये अभी, अभी तो winding से ये काटना नहीं है भाई, जली हुई winding अगर आपके पास में आए, जली हुई मोटर आएगी तो इसकी कटिंग आप करोगे, कटिंग करने के बाद फिर आप देखोगे कि इसके एक स्लॉट के अंदर, एक स्लॉट के अंदर अगर आप 50 टर्न की कॉइल है, ठीक है, और वो सिंगल ही है एक स्लॉट में, दो साइडें नहीं है, 50 है, तो इसको अगर आप डबल लेयर करना चाहते हो, इसी मोटर को मैं डबल लेयर में winding करना चाहता हूं तो इसमें 25-25 की दो कोयले बनाएंगे,
पचास पचास
पचास टर्न की एक कोयल बनाओ तो सिंगल लेयर हो गई, बारह कोयलें बन जाएगी। और पच्चीस पच्चीस की दो बनाओगे चौबीस कोयलें बन जाएगी। तो एक स्लॉट के अंदर जो टर्न की संख्या तो उतनी आ गई ना, लेकिन डिजाइनिंग में जो कोयले डालने में ना ये अंतर आ जाएगा। तो अपने को ये पढ़ना है कोयले डालने का जो अंतर किस प्रकार से सिंगल लेयर में क्या कैसे होगा, डबल लेयर में कैसे होगा, स्लॉट में टर्न उतने ही आएँगे जितने इसकी डिजाइनिंग की गई है। सिंगल लेयर करना है तो डबल दुगुने टर्न होंगे तो सिंगल लेयर हो जाएगी, और आधे टर्न कर दो तो डबल लेयर, आधे टर्न करके दो कोयले बना दो, कोई दिक्कत नहीं है। वो अब आपके winding करने पे डिपेंड करता है कि आप winding कौन सी करना चाहते हैं, सुविधा किस में रहती है, ये डिपेंड करता है। ठीक है, अब ये चीज़ें तो आपने कर लिया, ये मन में डाउट क्लियर हो गया। अब ये चौबीस स्लॉट और एक छत्तीस स्लॉट की मोटर है। अब यहाँ पर चौबीस स्लॉट की मोटर है, छत्तीस स्लॉट की मोटर है, तो पहले जो आप समझना है तो पूरा चौबीस स्लॉट की मोटर है, तो इसका ही डिजाइनिंग समझ लो कि अलग-अलग किस प्रकार से आप winding करेंगे। अभी अपन एक मोटर को लेके चलते हैं, आपके सामने मैंने दोनों मोटरें रखी हैं, दोनों की तुलना करी है, है ना। अब इस एक मोटर को अपन अभी फिलहाल जो winding की हुई है वो अट्ठाईस सौ आरपीएम दो पोल की कर रखी है। अगर अपन इस मोटर की winding को चाहें तो चार पोल की बना सकते हैं, चाहे तो अपन छः पोल की बना सकते हैं, बना सकते हैं और चलेगी भी सही, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बस शर्त ये है कि इसके जो हॉर्स पावर है तो वो टर्न के आधार पर आ गए, कितने टर्न लगाने हैं, कितने रहेंगे। बाकी अब डिजाइनिंग में क्या-क्या चेंज आएगा, पिच का अंतर आ जाता है। अगर मान लो इस मोटर को चार पोल की बनानी है तो क्या परिवर्तन आएगा, ये अपन थोड़ा डिस्कस करें। ठीक है, अभी अपन जो जनरल जो चर्चा कर रहे हैं, हमारे पास में चौबीस स्लॉट की मोटर है। ठीक है, ये एक डिजाइन ले लेते हैं अपन, चौबीस स्लॉट की मोटर, बस और कुछ नहीं, चौबीस स्लॉट की मोटर है। चौबीस स्लॉट की मोटर की हमें रिवाइंडिंग करनी है, हमें उसको बांधना है। ठीक है, एक टारगेट ले लिया चौबीस स्लॉट। अब सिंगल लेयर करेंगे तो बारह कोयल होंगे, डबल लेयर करेंगे तो चौबीस कोयल होंगे। ये आपका निर्णय है, सिंगल लेयर करना डबल लेयर करना, ये समझ में आ गया। सिंगल लेयर डबल लेयर करेंगे तो क्या अंतर आएगा, कोयले आधी हो जाएगी, टर्न डबल हो जाएँगे। चौबीस कोयले करेंगे तो कोयले उसके स्लॉट के बराबर हो जाएँगे और टर्न इसके आधे हो जाएँगे, जो अपनी स्लॉट में जो टर्न आ रहे हैं वो। अब रही बात आपकी स्पीड और मोटर का जो उपयोग करना है, दो पोल की अगर करनी है, दो पोल की अगर अपने को बनाएँगे तो इसका जो पिच होगा वो एक से बारह होगा।
ठीक है, अगर मैं चार पोल की बनाना चाहता हूँ इसी मोटर को, तो स्लॉट बटा पोल करेंगे तो कितना आ जाएगा, छः, तो एक से छः, बीच में अंतर आ गया बहुत ही। चार पोल की करते ही तो कॉइल छोटी हो गई है। और अगर छः पोल की करेंगे तो एक से चार। तो ये जो पिच का अंतर आया, इससे मोटर की स्पीड पे अंतर आ जाएगा। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये आपको अलग-अलग पिच निकाल करके ना अलग-अलग डिजाइन बनानी है। अब इसका डेवलपमेंट डायग्राम सबका अलग-अलग बनेगा, इसकी डिजाइन अलग-अलग बनेगी, तो वो winding कैसे होगी, तो आपको एक बार ड्राइंग बनानी है चौबीस स्लॉट बारह कोयल, अगर सिंगल लेयर की करें चौबीस स्लॉट बारह कोयलें सिंगल लेयर, ठीक है, चौबीस स्लॉट बारह कोयल दो पोल का है तो डिजाइनिंग कैसी होगी, चौबीस स्लॉट बारह कोयल चार पोल का है तो डिजाइनिंग कैसी होगी, चौबीस स्लॉट बारह कोयल छः पोल का है तो कैसे डिजाइनिंग होगी। ये ऐसे अलग-अलग ड्राइंग आपको बनानी है, ताकि उन ड्राइंग को देख करके ना आपको अनुमान लग जाएगा कि अपन इस प्रकार से उसकी winding करते हैं। तीन अलग-अलग ड्राइंग अपन बनाएंगे, डेवलपमेंट डायग्राम बना देंगे तो मालूम पड़ जाएगा, दोनों कंपेरिजन भी कर लेंगे, ठीक है। अब मैं सेकंड करता हूँ चौबीस स्लॉट की डबल लेयर। चौबीस स्लॉट है तो चौबीस कोयले होगी भाई, चौबीस स्लॉट है तो चौबीस कोयले होगी ना, डबल लेयर हो गया, इसको डबल लेयर कहेंगे, द्विपरत, डबल लेयर, ठीक है। ये सिंगल लेयर था, बारह कोयल थी इसलिए। अब वो पोल का पिच का फार्मूला सेम है, इसमें सिंगल लेयर डबल लेयर से लेना देना नहीं है। डबल लेयर में दो पोल का ही होगा तो भी एक से बारह, भाई पिच में तो वो लेयर का तो था ही नहीं, पिच निकालने का फार्मूला स्लॉट बटा पोल था। दो पोल का करते हैं तो एक से बारह रहेगी कोयल, ठीक है। चार पोल का तो एक से छः, छः पोल का एक से चार, ये अंतर नहीं आएगा, खाली कोयलों का अंतर आ जाएगा। इसमें इतनी कोयले हैं तो इसमें इतनी कोयले होगी। तो एक बार इसके तीन ड्राइंग बनेगी ये, तो डिजाइनिंग ये ड्राइंग अलग अलग डेवलपमेंट डायग्राम बनाओ तो मालूम पड़ जाएगा कि ये दो पोल का, चार पोल का, छह पोल का, तो ये डबल लेयर में ऐसा होता है, सिंगल लेयर में ऐसा होता है। इसी मोटर को आप इस प्रकार से winding कर सकते हैं आपकी आवश्यकता के हिसाब से। हॉर्स पावर और टर्न जो है वो इसकी डिजाइनिंग पे डिपेंड करता है कि एचपी और टर्न कितने टर्न उसमें आ सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप उसको थोड़ा मॉडिफाई करने जाएं और अपन उसको ज़्यादा हॉर्स पावर का या गेज कम ज़्यादा कर दिया तो उसके हॉर्स पावर में अंतर आ जाएगा। आप रिवाइंडिंग करने जाएं, पहले वाले ने उसने उन्नीस गेज का तार लगा रखा है ना, आपने बीस का लगा दिया तो हॉर्स पावर कम हो जाएंगे उसके, क्योंकि तार पतला हो जाएगा। उन्नीस गेज की जगह बीस गेज का ले लिया था और उन्नीस की जगह आपने अट्ठारह का ले लिया तो वो हॉर्स पावर उसके बढ़ तो जाएंगे लेकिन वो, अ, स्लॉट में टर्न ही नहीं आएंगे।
तो वो डिजाइन में फिर अंतर आ गया, फिर आपको कुछ करना ही नहीं, ये कर ही कैसे पाएंगे, फिर winding ही नहीं हो पाएगी। वो बोलेंगे कि फिर आपके स्लॉट में टर्न जा ही नहीं रहे, सब इतने टर्न पूरे आ ही नहीं रहे, फिर टर्न कम कर देंगे, टर्न कम कर देंगे तो फिर रेजिस्टेंस कम हो जाएगा और एम्पियर करंट ज़्यादा हो जाएगी फिर इसकी, तो हॉर्स पावर ज़्यादा हो जाएंगे, और उसकी जो हॉर्स पावर ज़्यादा होते ही उसकी जो कैपेसिटी है वो नहीं होगी तो मोटर जल जाएगी। इसलिए मोटर की जो डिजाइनिंग है पूरी कैलकुलेशन करके फिर की जाती है। आपको ये अलग-अलग ड्राइंगें आपको बनानी है, ठीक है, मोटर को देख करके। और अभी जो मोटर है उसको अपन इन इन तरीके से बांध सकते हैं, अपने को आवश्यकता पड़े तो अपन परिवर्तन कर सकते हैं। इस मोटर को अगर दूसरी जगह उपयोग में लेनी है तो आप इसको ऐसा चेंजिंग ला सकते हो, ठीक है। अब अपन बनाते हैं इनकी ड्राइंग है, ठीक है ना। एक बार तो अपन ये 24 स्लॉट का पूरा डिटेल खाका तैयार कर लेते हैं, उसके बाद फिर अगला अपना टारगेट क्या रहेगा, अगला टारगेट 36 स्लॉट की मोटर लेंगे अपन। अभी तो 24 स्लॉट की ले लें, फिर 36 स्लॉट की लेंगे। अगर 36 स्लॉट की मोटर होगी, सिंगल लेयर करेंगे तो कितनी कोयले आएगी, सिंगल लेयर करेंगे तो कितनी कोयले कितनी होगी, बेस की आधी 18 कोयले होगी, है ना। और डबल लेयर करेंगे तो, तो 36 कोयल हो जाएगी। ये तो अंतर हो गया ना, डबल लेयर करेंगे तो 36 हो जाएगी, सिंगल लेयर में 18। अब वो पिच निकालने का फार्मूला तो वही रहेगा। अगर दो पोल का है तो पिच क्या होगा, दो पोल में पिच कितना होगा, स्लॉट बटा पोल, एक से अठारह, एक से अठारह का पिच रहेगा, तो आपका ये दो पोल की मोटर बन जाएगी। और उसी मोटर को चार पोल की बनाना है, स्पीड आपको चौदह सौ, चौदह सौ आरपीएम चाहिए, चौदह सौ चालीस आरपीएम चाहिए तो चार पोल, अट्ठाईस सौ आरपीएम चाहिए तो दो पोल। तो जैसे जैसे आपको आरपीएम की आवश्यकता है उसके आधार पर winding कर लो। चार पोल की अगर करनी है तो पिच कितना हो जाएगा, एक से नौ, नौ छः छत्तीस, स्लॉट बटा पोल, ठीक है। और छः पोल की करनी है तो एक से छः, तो ये अंतर आ गया इसमें। पिच देख करके आपको डिजाइनिंग करनी है। तो एक बार तो आप चौबीस चौबीस के ड्राइंग बनाओ, फिर छत्तीस छत्तीस की ड्राइंग बनाना है। ये सिंगल लेयर की, डबल लेयर की, इसकी भी तीन और तीन छः हो जाएगी, तीन तो सिंगल लेयर में, तीन डबल लेयर में। तो ये डिजाइनिंग आप बनाते जाओगे तो अपने winding समझ में आ जाएगी और इसी आधार पर आपको winding करनी है, ठीक है। अब मेन जो है वो winding के डेवलपमेंट डायग्राम बनाने का ही है।